कल्याण तो वो होगा नहीं, पैसे कमाने का साधन जरूर हो सकता है। आप पहले राजनीतिज्ञ हो सकते हैं, पहले पता नहीं क्या क्या हो सकते हैं, उसको हम लोग हमारे यहां बहुरूपिया बोलते हैं, जिसको आवश्यकता के हिसाब से जो वेश बदल ले उसको बहुरूपिया कहते हैं, उसको नट कहते हैं। तो जब कहीं से दाल न गिली तो सबको शरणागति मिल जाती है धर्म के प्रचार से, धर्म के, धर्म को बेचने से। उदंग मुखो भवेद भक्ता श्रोता प्राग्वदनस्तथा व्युत्क्रमः पादयोर्ज्ञेयो विरोधो नास्ति कश्चन। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने गुरुवार के कार्यक्रम में चन्द्रमा को लेकर के एक छोटी सी बात है जो निश्चित रूप से आपके ज्ञान की वृद्धि कर सकती है। जैसे कि आप लोग जानते हैं, नवग्रहों में सभी ग्रह के पास चाहे कितना ही बल क्यों ना हो, चन्द्रमा के पास अगर बल नहीं है तो सारे के बल धरे के धरे रह जाएंगे। कुछ इसी तरीके के कार्यक्रम के साथ उपस्थित हूं। कहीं नहीं जाना है, मेरे कार्यक्रम बहुत बड़े नहीं होते, बहुत छोटा ही बनाता हूं और बहुत ज्यादा आ, अपने से नहीं बोलता कि जैसे कुछ भी बोल दिया, ऐसा कुछ नहीं। जो अपना अनुभव होता है उसको अपने एक अलग कार्यक्रम में ही बताता हूं और वहां बोलता हूं कि ये मेरे अपने अनुभव हैं। जैसे shani Mangal rahu Ketu के बारे में मैंने बात कही थी कि केंद्र में जब shani Mangal rahu Ketu हो जाते हैं तो व्यक्ति को अतिरिक्त मेहनत करनी पड़ती है। वैसे ही आज दो लाइन की बात है। ग्रंथ कहता है कि जब जन्म कुंडली में चन्द्रमा, ध्यान से समझिएगा, चन्द्रमा आपकी कुंडली में जिस राशि में बैठे हैं, अगर उस राशि का अधिपति उन्हें देख लेता हो, मान लीजिए चन्द्रमा आपकी कुंडली में सिंह राशि में बैठे हैं और सूर्य यहां से बैठकर के उनको देख लेते हो, मान लीजिए कुंभ राशि में चन्द्रमा बैठे हैं और shani यहां से बैठकर के उन्हें देख लेते हो, या कहीं से भी उनकी जो दृष्टि है उस ग्रह की, तो ये व्यक्ति को राजा बना देता है। फिर वो धन से राजा हो, ऐसे कोई राजा का अर्थ धन से नहीं होता, मन का राजा होता है, स्वास्थ्य से राजा होता है, उसकी चिंताएं उसको परेशान नहीं करती हैं, वो जीवन पर्यंत सुखी अपने मन से, अपने धन से, अपने तन से होता रहता है। और दूसरी शर्त क्या है कि जिस राशि में चन्द्रमा बैठे हों, अगर उस राशि में, जैसे मान लीजिए शुक्र की राशि में चन्द्रमा बैठ गए, मान लीजिए तुला राशि में चन्द्रमा बैठ गए या वृषभ राशि में चन्द्रमा बैठ गए, शुक्र उन पर नहीं देख रहे हो। पहले सिद्धांत में क्या बात कही कि उस पे उस ग्रह के अधिपति की दृष्टि होनी चाहिए, उस राशि का स्वामी उन्हें देखना चाहिए। लेकिन दूसरे शर्त में क्या बात आती है कि जिस राशि में चन्द्रमा बैठे हों उस राशि के अधिपति के मित्र की दृष्टि अगर पड़ जाए, तो जैसे अगर शुक्र की राशि में चन्द्रमा बैठे हैं और शनि देव की दृष्टि उन पे पड़ जाती है तो भी व्यक्ति धनवान होता है। अब राजा नहीं होगा लेकिन धनवान होगा, तो भी वो धनवान बना रहता है। और इसी वजह से मैंने थंबनेल में लिखा था कि व्यक्ति निश्चित रूप से ही राजा ही होता है, धनवान ही होता है। यह सिद्धांत बड़ा लागू हो जाता है। मतलब आपको अपनी कुंडली में चन्द्रमा की राशि देखनी है और उस पे पड़ने वाले ग्रहों की दृष्टि को देखनी है कि उस पे कौन सा ग्रह देख रहा है। तीसरे सूत्र के बारे में आपको बात कर दूं तो चन्द्रमा जिस राशि में बैठे हैं उस राशि का अधिपति उनसे चार घर आगे या पांच घर आगे बैठा हो, दस घर आगे या नौ घर आगे बैठा हो तो बहुत उत्तम होता है। यह व्यक्ति को नैसर्गिक रूप से सुखी बना देता है। धन, मान, पद, प्रतिष्ठा, कुल गौरव, गोत्र का नाम रोशन करने वाला, श्रेष्ठ गतिविधियों से धन कमाने वाला, भवन, भूमि, वाहन, अखंड सौभाग्य की प्राप्ति कराने वाला यह चन्द्रमा हो जाता है। आइए अब आरंभ में मैंने जो श्लोक पढ़ा था उसका अर्थ बताता हूं। क्या लिखा है? उदंग मुखो भवेद भक्ता श्रोता प्राग वदनस्तथा। जो वक्ता हैं, जो शिव पुराण के kathavachak हैं, उनका मुख उत्तर दिशा की तरफ हो तो ज्यादा श्रेष्ठ रहता है, और जो श्रोता हैं उनका मुख पूरब की तरफ हो तो ज्यादा बढ़िया है। श्रोता पूरब की तरफ मुख करके बैठे, जैसे मैं पूरब की तरफ बैठा हूं, और वक्ता जो हो वो मेरी दाहिनी तरफ, जिनका मुख उत्तर की तरफ होता हो, वैसे ये सर्वश्रेष्ठ स्थिति होती है आज। और उसमें भी बात आती है कि सुनने वाला सदैव जमीन पर बैठ करके पालथी मार करके सुनता हो। विश्वास जी की कथा में <laughs> जो विश्वास जी कथा कहते हैं उनमें वो खुद भी सोफे पे बैठते हैं और जो श्रोता होते हैं उनके वो भी सोफे पे बैठते हैं। गलत होता है, वैसे नहीं बैठना चाहिए। कल्याण तो वो होगा नहीं, पैसे कमाने का साधन जरूर हो सकता है। आप पहले राजनीतिज्ञ हो सकते हैं, पहले पता नहीं क्या क्या हो सकते हैं, उसको हम लोग हमारे यहां बहुरूपिया बोलते हैं। जिसको आवश्यकता के हिसाब से जो वेश बदल ले उसको बहुरूपिया कहते हैं, उसको नट कहते हैं। तो जब कहीं से दाल न गिली तो सबको शरणागति मिल जाती है धर्म के प्रचार से, धर्म के, धर्म को बेचने से आ, मिल जाता है। तो यहां से वहां पहले आ, ये नहीं बना तो वो नहीं बना, ये नहीं बना तो चलो पूजा पाठ तो कर ही सकते हैं, कुछ ना कुछ तो बोल तो सकते ही हैं, कवि का गुण तो वैसे ही भी है लोगों में आजकल।
पर उससे आपका तो कल्याण नहीं होगा, आप और गर्त में ही जाएंगे। यह अलग बात है कि भगवान की बात कहीं से भी नष्ट प्राय नहीं होने देती है, बचाती है, पर उससे उत्थान नहीं हो सकता। कल्याण की भावना नहीं है, वो कल्याण परक कथा नहीं है। कथा सदैव ही श्रेष्ठ साधु संत सन्यासी महात्मा के ब्राह्मणों के मुख से ही सुनना चाहिए, जो निश्चित रूप से कुल परंपरा और guru परंपरा से युक्त होकर के कथा का श्रवण चिंतन करता हो या उसके ही हिसाब से जीवन जीता हो, उसके ही मुख से कथा सुननी चाहिए। पक्की बात बोलता हूं। आज तो सबसे बढ़िया साधन, सबसे बढ़िया, अगर कुछ नहीं बनता है ना दो, दो रोटी का खर्चा ना दो कुछ नहीं खर्चा है, kathavachak बन जाइए। और कुछ नहीं आता, थोड़ा सा ग्रह वगैरह समझ गए तो ज्योतिषी बन जाइए। इससे बढ़िया तो कुछ भी नहीं है। आने वाले दिनों में हिंदू और sanatandharm के नुकसान का सबसे प्रधान यही दोनों क्षेत्र बनने वाले हैं, पक्की बात है। kathavachak और ज्योतिषी। एक ज्योतिषी जो है वो कहते हैं कि आज आप आ, के राशि से लव राशि फल ये है, तो ये <laughs> बड़ा बड़ी अजीब बात होती है, समझ में नहीं आता कि आज आप विवाह में नहीं है फिर भी शारीरिक संबंध बना सकते हैं। प्रणय के मुहूर्त होते हैं, प्रणय संबंधों में जाने के मुहूर्त होते हैं, मित्रता करने का मुहूर्त लक्षण होता है, साधन बताया जाता है, पर अब पता नहीं क्या क्या बताया जाता है। चलो ठीक है, सबकी अपनी अपनी बात है, सबकी अपनी रोटी है, सबकी अपनी अपनी चल रही है। कुछ इसी तरीके से आज के इस कार्यक्रम का समापन करते हैं। निश्चित रूप से ये बात थोड़ी अजीब है, अटपटी है, पर सही तो है, और बुरी भी लगेगी कि जिसको कुछ नहीं आता है वो सबसे पहले kathavachak या ज्योतिषी ही बनता है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।